बॉलिवुड अभिनेत्री राखिस सावन टीवी के चर्चित और विवादिर शो बिग बॉस 14 से बाहर आ चुकी है शो में रहते हुए उन्होंने काफी सुर्खियां बटोरी थी राखिस सावन ने बिग बॉस 14 के घर में अपनी नीजी जिन्दगी को लेकर कई खुलासे किये हैं उन्होंने इस बात कभी दावा किया था कि वो शादी शुदा है और उनके पती का नाम रितेश है हाला कि राखिस सावन की ये सीक्रेट शादी कब हुई ये किसी को नहीं पता है और नाहीं उनके पती अभी तक मीडिया के सामने आये हैं वहीं इन सब के बीच राखिस सावन ने बिग बॉस 14 से निकलने के बाद एक बाफ फिर से अपने पती रितेश को लेकर प्रतिकिर्या दी है राखिस ने बिग बॉस 14 के घर में खुलासा किया था कि उनके पती पहले से ही शादी शुदा थे और उसके बच्चे भी थे लेकिन ये बात राखिस सावन को पता नहीं थी अब उन्होंने पती रितेश की शादी शुदा जिंदगी को लेकर बड़ी बात बोली है बिग बॉस 14 से निकलने के बाद राखिस सावन ने एक इंटर्वियो में अपने सफर और पती रितेश को लेकर लंबी बात चीत की है राखिस सावन ने अपने पती की शादी शुदा जिंदगी को लेकर कहा उन्होंने मुझ से एक बात चूपाई थी जो आप सब को बता दी है मैं नहीं चुपाना चाहती थी वरना अपना घर बसाने के लिए किसी का घर मैं नहीं उजार सकती राखिसावन्त ने रितेश के साथ अपना रिश्टा आगे बढ़ाने को लेकर भी अपनी प्रतिकिर्या दी है उन्होंने कहा है मुझे उनसे बात करने और समझाने की जरूरत है कि वो क्या चाहते हैं क्योंकि मैंने नैशनल टीवी पर खुलासा किया है मैंने शादी दिल से की है मैं अपने पती को बहुत चाहती हूँ अब मेरी तकदीर में ही नहीं है राखिसावन के इस बयान की काफी चर्चा हो रही है वेल राखिने बिग बॉस 14 से 14 लाक रुपे लेकर खुल शो से बाहर निकल गई